अभी कुछी हफ्तों पहले जब पूरे देश में डालों की आस्मान छूती कीमतों पर हाहाकार मचा था तब काला बाजारों पर छापे डालने के लिए राज्य सरकारों को तयार करने के साथ ही केंद्र सरकार ने इस बारे में भी विचार करना शुरू किया कि देश को डालों के उतपादन के मामले में किस तरह आत्म निर्भर बना जाए इसके लिए प्रधानमंत्री कार्याले में एक उच्छ स्तरीय बैठक हुई जिसमें कानपूर के भारतिय दलहन अनुसंधान केंद्र यानि आयाई पियार ने भी भाग लिया केंद्र ने सरकार को अगड़े दो साल में दाल उपादन के ख्षित्र में आत्म निर्भर बनाने का फॉर्मूला प्रेश करते हुए दाल के उपज ख्षित्र को बनाने का ब्लूप्रिंट प्रेश किया देखें रकबा बढ़ाने का भी बहुत स्कूप है एक तो करीव 110 लाख हेक्टेर जमीन जो है पूर्वी बारत में ऐसी है जिसमें धान के बाद कुछ नहीं होता है तो जमीन में जो हमारी दल्हानी फसलों जो कम पानी जिनको जरूरत है वो रकबा दूसरी रभी कराप इस इस लिहाद से भारतिय दल्हन अनुसंधान केंदर के अंदर खास प्रयोग किये जा रहे हैं ताकि धान के खेतों की नमी का इस्तमाल करते हुए डाल के उत्पादन को बढ़ाया जा सके पंजाब और हर्याना के कुछ इलाकों में बाखाइदा इससे जोड़े प्रयोग सफ पादन बढ़ाने की योजना बनाई जा रही है खरीद क्रांती या ग्रीन इवाल्यूशन की बात करते हैं उसमें कुछ राज्य हैं जो कि हम पल्सेस में पल्सेस के लिए उप्युक्त समझते हैं वो है जारखंड चतिजगर्ड और कुछ बिहार का जो पार्ट है और कुछ पुछ दालें जैसी हैं सभी तरह के तो दाल न नहीं है लेकिन कूछ एक दलहनी फसल जैसे आप समझ लीजी कि मसूर है मटर है यह हम उसके लिए एकस्पैंशन विस्तार कर सकते हैं लेकिन समस्या केवल रखबे भर की नहीं है क्रिशी व्यग्यानिकों का मानना है कि दालों का उत्पादन रखबा बढ़ाने के साथ ही भारतिय दलहन अनुसंधान केंदर की योजना देश भर में दालों की उत्पादक्ता बढ़ाने की भी है एक अनुमान के मुताबिक केंदर के खेतों में प्रती एकर दालों की जो उपज होती है वही किसानों के खेत तक जाते जाते आधी या उससे भी कम रह जाती है ऐसे में दालों के उत्पादन पर शोध करने वाले वैग्यानिक, रखबा के साथ ही मौजूदा उत्पादक्ता पराहने पर भी पूरा ध्यान दे रहे हैं और इसमें सिचाई के आधुनिक तरीकों की बड़ी भूमिका होने वाली है अगर आप बूंद बूंद सिचाई करते हैं, तपक सिचाई करते हैं मौब प्रति हेक्टर में प्रती हेक्टर में अगर 12 नहीं हुई उसमें अम लोग शिर्फ एक पानी दे देते हैं बैठरेन में गये तो अल्टरेंटेने डेमे पानी लगाते हैं और पास दिन में तो दस दिनतो चलता रहता है टपक सिचाई और खाद रहित गुवाई के तरीकों में बतलाव कर भारतिय दलहन अनुसंधान खेंज को भरोसा है कि दो सालों में भारत दालों का उत्पादन दो करोड़ चालीस लाख टन तक पहुचा सकता है, जो कि पिछले साल एक करोड़ बहत्तर लाख टन रहा था। साल 2013-14 में देश को करीब 31 लाख टन दालें आयात करनी पड़ी थी, जिसके लिए 11,000 करोड़ रुपिय खर्च हुए थे। और ये हाला तब हैं जब भारत में दुनिया भर के दाल खेतों का 35 प्रतिशत है और उन पर विश्व के कुल दाल उत्पादन का 27 प्रतिशत यानि देश अमूमन करीब 180 लाख टन दालनी फचलों का उत्पादन करता है और करीब जो है 30 से 40 लाख मेट्रिक टन हम बाहर से आयात करते हैं जिसका मतलब आज में हमारी जरूरत है करीब 230 लाख टन दाल की आउश रखता है और इसका हम इसलिए इसकी बीच में गैप नहीं उसक कि हमारा प्रोडक्शन जिस लेवेल पर होना चाहिए जो हमारी जरूरत बढ़ती उसके अनसार नहीं हो रहा है इसमें दलानी फसलों में एक जो बहुत बड़ी कमी हमने पाया है कि जो क्वालिटी बीज है उसकी बहुत भारी मात्रा में कमी है क्योंकि यहां पर प्राइब प्रेट सेक्टर नहीं आता है सब पॉब्लीक सेक्टर में होता है और जैसा कि केंदर के डारेक्टर का मानना है कि गुणवत्तापूर्ण बीजों की कमी इस दिशा में आने वाली सबसे बड़ी चुनावती है तो उसे फोकस कर विशेश तयारियां भी की जा रही है इस माम पर ही है दूसरे शब्दों में कहें तो नीजी कमपनियों को दालों के लिए बीज मुहिया कराना फाइदे मत नहीं लगता और इसलिए उन्हों ने इसमें कोई पहल नहीं की है मिर्चा का बीज 500 ग्राम लगता है टमाटर बीज 500 ग्राम लगता है दलहन का भीज सवासों किलो लग रहा है तो इसलिए कोई प्राइबेट वाला आता नहीं है और इसका जो भंडारन है जो बीज वह भी बहुत कठीन है तो बीज की जो हमारी ओ है अगर देखा जाया तो अगर आप चना में देखे हैं तो 10-15% शेत्रफल में ही हमारे गुडवत्ता एक तो अच्छे प्रजातियों का बीज जा पा रहा है तो ऐसे में यह माना जा रहा है कि अगर 19 सिल प्रजातियों का बीज उत्पादन अगर किस्कों के भागीदारी में किया जाया क्योंकि पानी से बेहतरीन उत्पादक्ता दे सकती हैं करते हैं जो सीथ कालीन जो है फसले हैं दलान की उसमें हम जो है 500-600 mm तक बारी सगर हो जाए उसके वे तब वो जमीन में परयाप्त मात्रा में नमी मौजूद रहती है और किसान अक्टूबर तक जो है उसको बोड डालते हैं और उसके बाद थोड़ी सी अगर रेन हो जाए इबेन आप समझ लीजिए कि ओस ठीक ठाक हो जाए ये जो ओसके पढ़ने से भी जो है काफी मात्रा में नमी बातवरन से खीच लेता है और जो है अगर थोड़ा सा भी डिजलिंग हो जाए हलकी बारी सगर हो जाए डिसमबर या जनौरी में उसके लिए पलसेस के लिए बह अनुमान के मुताबिक 15-20 प्रतिशत दालें केवल इसी प्रक्रिया में नश्ट हो जाती है अगर इसका आधा भी बचाया जा सके तो पादन में वैसे ही 15-20 लाख टन का इज़ाफा हो जाएगा एक और एहम तकनी लेजर लेवलिंग की है जिससे नमी और पोशक तत्मों का खेतों में समान वित्रण हो सके हालांकि ये एक खर्चीला काम है जिसमें सरकार को मदद करनी होगी फिर भी अगर इस पर ध्यान दिया गया तो उपज में आसानी से 5-7 प्रतिशत की बहुतरी हो सकती है देश में दलहन के उत्पादन और उसकी खपत में केवल 25 फिस्दी का अंतर है और IIPR के वैज्ञानिकों का मानना है कि कुछी सालों में इस अंतर को आसानी से पाटा जा सकता है यानि साधन भी है और संसाधन भी जरूरत है तो बस केवल सही दिशा में योजना बनाने की और उस पर इमानदारी से अमल करने की भारतिय दलहन अनुसंधान केंद्र कानपूर से मंडी.com के लिए अनिलवत्स के साथ भुवन भास कर हुआ हुआ है